राजा रजवाडों के समय से राजशाही धरोहरों में शामिल ताल कटोरा के सामने स्थित पूर्व महराजा सवाई इश्वरी सिंग के छतरी पर आज भी नियमित पूजा अर्शना होती है सालों से चली आ रही परंपरा के अनुसार 12 दिसंबर को श्रधांजली कारिक्रम होगा हर रविवार और गुरुवार को यहां लोक देवता की तरह विशेश पूजा होती है यहां आज भी नियमित रूप से अखण जोत जल रही है महंत रामतीर्थ पारिक ने बताया कि पूर्व महराजा इश्वरे सिंग तंत्र समराट के नाम से जाने जाते थे और आधा गोविन देव जी के अन्यन्य भक्त थे ऐसी मानेता है कि इश्वरे सिंग जी आज भी अप्रत्यक्ष रूप से गोविन देव जी की सभी साथ जहांकिया करने जाते हैं पारिक कहते हैं कि रविवार और गुरुवार को लोग यहां आकर ढोक लगाते हैं यहां के बने कच्चे सूत के धागे से पीलिया टाइफाइड इतियादी रोगों से मुक्ती भी मिलती है महंत रामतीर्थ पारिक ने बताया कि पूर्व महराजा इश्वरे सिंग संगीत साहित्य संस्कृत ललितकला और तंत्रशास्त्र के गहरे अनुरागी राजा थे जहां पर तीज और गणगौर की सवारी का मेला भड़ता है वहाँ पर इन्होंने मोती बुर्च का निर्मान कराया था जिसमें बैठ कर राजपरिवार की लोग तीज और गणगौर की सवारी देखते हैं तीज और गणगौर की सवारी उनकी शत्री के सामने कुछ शन रुप कर रवाना होती है